Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 2 सितंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से करंट अफेयर्स फंडा ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्ट्रेटेजी के भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी करंट अफेयर्स फंडा ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF कोर्स संबंधी यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। साथ ही ये भी जानिएगा, यदि आपको एप्लीकेशन जो हमारी करंट अफेयर्स फंडा एप्लीकेशन है वहाँ से PDF मटेरियल डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमारी वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। वेबसाइट से कैसे कर सकते हैं उसका प्रोसेस आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। या तो आप मैसेज कर दीजिएगा हमारे ग्रुप में, या फिर आपको वहीं पर एक पिन मैसेज मिल जाएगा, उसको देख सकते हैं आप। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। Bank credit growth accelerated to what percent in the quarter ended June 2022। जून 2022 को समाप्त तिमाही में बैंक ऋण वृद्धि किस प्रतिशत तक बढ़ी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है 14.2%। देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने quarterly statistics on deposits and credit of scheduled commercial banks for June 2022 तो ये रिपोर्ट जारी की है। इसमें जो डेटा है वो सभी शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स जो हैं, जिनमें कि regional rural banks, small finance banks, payment banks, ये सभी शामिल होते हैं, इनसे डेटा यहाँ पर कलेक्ट किया गया है। तो इसमें बताया गया है कि जो क्वार्टर एंड हुआ है जून 2022 को, तो इसमें जो बैंक क्रेडिट की जो ग्रोथ है वो 14.2% रही है, जबकि प्रीवियस ईयर में यदि हम जून 2021 की बात करें तो वहाँ पर ये जो ग्रोथ थी केवल 6% थी। आपको जानना चाहिए मार्च 2022 में जो क्वार्टर एंड हुआ हमारा, तो उसमें जो बैंक क्रेडिट है ये 10.8% रहा था। क्वार्टर के बारे में मैंने आपको कल बता दिया था। साथ ही आपको जानना चाहिए जो current account and saving accounts हैं, यानी कि कासा डिपॉजिट, तो टोटल डिपॉजिट में जो कासा डिपॉजिट जो है इसका शेयर भी बढ़ा है। पिछले अगर हम लास्ट थ्री इयर्स की बात करें तो जून 2020 में 42% था, 43.8% जून 2021 में रहा और 44.5% जून 2022 में रहा है। इस तरह के आंकड़े जो होते हैं यदि आप दो तीन बार पढ़ते हैं ना तो आपको समझ में आ जाते हैं, आपको याद भी हो जाते हैं। तो एक बार जब मैं बताता हूँ, एक बार आप पॉज करके भी देख सकते हैं यदि आपको समझ में ना आए। साथ ही यहाँ पर यह भी बताया गया है जो क्रेडिट डिपॉजिट सीडी रेशो है ये 73.5% रहा है एट ऑल इंडिया लेवल। साथ ही जो मेट्रोपॉलिटन ब्रांचेस हैं, बैंक्स की जो मेट्रोपॉलिटन ब्रांचेस हैं, वहाँ पर ये 86.2% रहा है।
Which bank announced its partnership with National Payments Corporation of India to launch a range of credit cards on payments network RuPay? भुगतान नेटवर्क रुपे पर क्रेडिट कार्ड की एक श्रृंखला शुरू करने के लिए किस बैंक ने भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम के साथ अपनी साझेदारी की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है आईसीआईसीआई बैंक। आपको जाना चाहिए आईसीआईसीआई बैंक ने यहाँ National Payments Corporation of India के साथ पार्टनरशिप की है, जिसके तहत जो पेमेंट्स नेटवर्क है रुपे, तो इस पर ये कई सारे क्रेडिट कार्ड्स की रेंजेस लॉन्च करेगा। तो ये जो है कोरल वेरिएंट जो है बैंक का, ये जो आईसीआईसीआई बैंक है इसका जो जेमस्टोन सीरीज़ है, तो इसके कोरल वेरिएंट इसमें अवेलेबल रहेंगे, जैसे रूबिक्स हो गया, सेफायरो हो गया, इस तरह के वेरिएंट्स जारी करेगा आईसीआईसीआई बैंक। आईसीआईसीआई बैंक के बारे में आप जानते हैं कि MD and CEO Sandeep Bakshi हैं, हेडक्वार्टर्स मुंबई है, टैगलाइन है हम है ना ख्याल आपका। अच्छा, आईसीआईसीआई संबंधित हमने पिछले कुछ महीनों में जो महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स पढ़े उन्हें रिवाइज कर लेते हैं, तो आपका आईसीआईसीआई बैंक बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि कौन-कौन से करंट अफेयर्स रहे। तो देखिएगा, आईसीआईसीआई बैंक ने हाल ही में जो सेंटेंडर यूके है इसके साथ एमओयू साइन किया है। एनएमडीएफसी इसने भी आईसीआईसीआई बैंक के साथ एक पैक्ट साइन किया है banking सॉफ्टवेयर और ऐप डेवलपमेंट के लिए। साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने state of the art phone banking centre अपना भुवनेश्वर उड़ीसा में इनोग्रेट किया है। साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने कैंपस पर, जो कि स्टूडेंट इकोसिस्टम के लिए एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है, इसको लॉन्च किया। साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने जस्ट मनी के साथ भी पार्टनरशिप की है to expand its cardless EMI facility. साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने कई सारी डिजिटल फैसिलिटीज़ इंट्रोड्यूस की है अपने मनी टू वर्ल्ड प्लेटफॉर्म पर। तो ये भी अपने आप में क्वेश्चन है कि मनी टू वर्ल्ड प्लेटफॉर्म किस बैंक से संबंधित है, आईसीआईसीआई बैंक से। तो ये सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर हैं जो हमने पिछले कुछ महीनों में देखे हैं और यहाँ से भी क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। Reliance Industries announced the commitment to infuse how much lakh crore to build its pan India true 5G network. Reliance Industries ने अपने pan India true 5G network के निर्माण के लिए कितने लाख करोड़ रुपए का निवेश करने की प्रतिबद्धता की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है 2 लाख करोड़ रुपीस। देखिए, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के जो चेयरमैन हैं मुकेश अंबानी, इन्होंने अनाउंस किया है कि हमारी जो कंपनी है वो pan India true 5G network build करने के लिए 2 लाख करोड़ रुपीस इन्फ्यूज़ करेगी। और आपको बता दें जो रिलायंस जियो है ये प्लान कर रहा है कि जियो 5G दिवाली 2022 तक कुछ मल्टीपल की सिटीज़ में, जिनमें कि दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई है, यहाँ पर लॉन्च कर दिया जाए। Queen Maxima of which country called on the President of India Draupadi Murmu at Rashtrapati Bhavan recently? किस देश की महारानी मैक्सिमा ने हाल ही में राष्ट्रपति भवन में भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की है? ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर ऑप्शन डी है द नीदरलैंड्स।
तो देखिए द नीदरलैंड्स की क्वीन है क्वीन मैक्सिमा, तो इन्होंने हमारी जो प्रेसिडेंट हैं द्रौपदी मुर्मू, इनसे मुलाकात की है राष्ट्रपति भवन में। तो दोनों ने ही नीदरलैंड्स और इंडिया के बीच में जो बायलैटरल रिलेशंस हैं उनको और किस तरह से आगे किया जाए, किस तरह से फॉरवर्ड किया जाए, इस बारे में डिस्कशन किया है। आपको ये जानना चाहिए अप्रैल 2021 में भारत और नीदरलैंड्स ने स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप ऑन वाटर इसको लॉन्च किया था। The registration process of new companies has been eased by the IRDAI, reducing the time taken to process new applications from 6 to 8 months to how many months? IRDAI द्वारा नई कंपनियों की पंजीकरण प्रक्रिया को आसान बनाया गया है। नए आवेदनों को संशोधित करने में लगने वाले समय को 6 से 8 महीने से घटाकर कितने महीने कर दिया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है 2। तो देखिए देवाशीष पांडा जो कि insurance regulatory and development authority of India IRDAI के चेयरमैन हैं, इन्होंने ये बात कही है कि जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस होता है नई कंपनीज़ का, नई कंपनीज़ का जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है उसको हमने अब काफ़ी आसान बना दिया है, जिसके कारण उसका टाइम जो है वो भी अब कम हो गया है। पहले 6 से 8 महीने लगते थे रजिस्टर करने में, अब केवल 2 महीने लगते हैं। National Pharmaceutical Pricing Authority celebrated its silver jubilee on 29 August. Who is its present chairman? राष्ट्रीय औषधि मूल्य निर्धारण प्राधिकरण यानी कि NPPA ने 29 अगस्त को अपनी रजत जयंती मनाई है। इसके वर्तमान अध्यक्ष कौन है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है कमलेश कुमार पंत। तो आपको जानना चाहिए नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी तो 29 अगस्त को इसने अपने 25 साल पूरे कर लिए हैं, सिल्वर जुबली इन्होंने सेलिब्रेट की। इस मौके पर इनके द्वारा एक integrated responsive cloud based application launch की गई है जिसका नाम है integrated pharmaceutical database management system 2.0 IPDMS 2.0। इसको डेवलप किया है NPPA ने, किसके साथ मिलकर? Centre for advance computing CDAC के साथ मिलकर। आपको जानना चाहिए नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा 29 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे को जो है रेजोल्यूशन के द्वारा कॉन्स्टिट्यूट किया था। ये ministry of chemical and fertilisers के तहत डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल्स जो आता है उसमें एक अटैच्ड ऑफिस है और जो ड्रग्स हैं उनकी प्राइसिंग को रेगुलेट करने के लिए इंडिपेंडेंट एजेंसी है। साथ ही अफोर्डेबल प्राइसेस पर जो मेडिसिन्स हैं वो सबके लिए अवेलेबल रहें, ये भी यही एजेंसी इंश्योर करती है। इसके चेयरमैन कमलेश कुमार पंत हैं, हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। The world's largest religious monument temple of Vedic planetarium will be opened in which state? विश्व का सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक टेम्पल ऑफ वैदिक प्लेनेटेरियम किस राज्य में खोला जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है वेस्ट बंगाल।
तो देखिएगा, टेम्पल ऑफ वैदिक प्लेनेटेरियम ये वेस्ट बंगाल में खुलेगा और ये लार्जेस्ट रिलीजियस मॉन्यूमेंट तो रहेगा ही वर्ल्ड का, साथ साथ ये वर्ल्ड की बिगेस्ट डोम भी ये रहेगी। तो ये जो है International Society of Krishna Consciousness ISKCON जिसको आप जानते हैं, इसके हेडक्वार्टर्स के तौर पर ये सर्व करेगा। तो बिगेस्ट डोम भी होगी और लार्जेस्ट रिलीजियस मॉन्यूमेंट होगा ये वर्ल्ड में। आपको बता दें ये वेस्ट बंगाल के मायापुर जो कि नादिया डिस्ट्रिक्ट में आता है, यहाँ पर लोकेटेड है। एक बार जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो ये ताजमहल और जो सेंट पॉल्स कैथेड्रल है वेटिकन में, इससे भी बड़ा होगा। 2024 में टेम्पल ओपन हो जाएगा और कंबोडिया का जो 400 एकड़ में फैला हुआ अंकोर वाट टेम्पल कॉम्प्लेक्स है, जो कि फ़िलहाल लार्जेस्ट रिलीजियस मॉन्यूमेंट है, उसको रिप्लेस कर देगा ये लार्जेस्ट के मामले में। आपको बता दें 100 मिलियन यूएस डॉलर का ये प्रोजेक्ट है, 2010 में शुरुआत हुई थी। Who will take over as Managing Director and Chief Executive Officer of Mercedes-Benz India's operations on January 1st, 2023? 1 जनवरी 2023 को मर्सिडीज बेंज इंडिया के संचालक के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में कौन कार्यभार संभालेगा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है संतोष अय्यर। आपको जानना चाहिए मर्सिडीज बेंज इंडिया ने अनाउंस किया है कि जो इनके सेल्स एंड मार्केटिंग के हेड हैं संतोष अय्यर, ये 1 जनवरी 2023 से मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ बनाए जाएंगे और ये फर्स्ट इंडियन होंगे जो कि इस रोल को निभाएंगे। आप सभी जानते हैं मर्सिडीज बेंज ये एक जर्मनी लग्जरी कार मेकर है और ये मार्टिन स्वेंक इनको रिप्लेस करेंगे जो कि अब थाईलैंड में चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनाए जा रहे हैं मर्सिडीज बेंज के। Who has been appointed as interim president of the Indian Olympic Association? भारतीय ओलंपिक संघ के अंतरिम अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है आदिल सुमारीवाला। तो देखिए एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट आदिल सुमारीवाला, इन्हें इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का इंटरिम प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है और ये नरेंद्र बत्रा जिन्होंने कि लास्ट मंथ रिज़ाइन कर दिया था उनको रिप्लेस करेंगे। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि ओलंपिक एसोसिएशन की हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हो रहा है कि जब कोई ओलंपियन इसका प्रेसिडेंट बनाया गया है। आपको बता दें 1980 मॉस्को ओलंपिक गेम्स में जो सुमारीवाला है इन्होंने कम्पीट किया था। The students of which university have won the first prize in Smart India Hackathon 2022 hosted by the Ministry of Education? किस विश्वविद्यालय के छात्रों ने शिक्षा मंत्रालय द्वारा आयोजित स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन में प्रथम पुरस्कार जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है Indira Gandhi National Open University. तो देखिए Indira Gandhi National Open University IGNOU के स्टूडेंट्स ने यहाँ पर फर्स्ट प्राइज जीता है। किसमें? स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन 2022 के ग्रैंड फिनाले में, जो कि nodal centre at Birla Institute of Technology Mesra Ranchi में आयोजित किया गया। आपको बता दें ये जो इवेंट है, जो स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन 2022 है, ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया।
प्रीवियस Assignment Questions के आंसर देखेंगे। International Whale Shark Day is observed on which day? Answer is thirtieth of August. International Day for People of African Descent is observed on which day? Answer is thirty first August. Which oil company plans to invest more than 2 lakh crore rupees or 25 billion US dollar to achieve net zero emissions from its operation by 2046? Answer is Indian Oil Corporation. Who has clinched his second BWF World Championships men's single title after beating Kunlavut Vitidsarn from Thailand in Tokyo, Japan? Answer is Denmark के हैं ये Viktor Axelsen. Disney International has appointed which former Google Pay Managing Director as Executive Vice President and Head of Disney Plus Hotstar? Answer Sajid Sivanandan. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से फ्रेंड्स आप पार्टिसिपेट करते रहिए। आज के Assignment Questions देखेंगे हम। Kudumba project is associated which with which state? साथ ही मैं आपको बता दूं, देखिए अब आपके आने वाले आगे मेंस एग्जामिनेशन आएंगे, ठीक है। थोड़ा मौसम भी इस तरह का चल रहा है कि तबीयत वगैरह जल्दी ख़राब हो जाती है, जब चेंज होता है ना मौसम तो ऐसा ही रहता है। तो इसलिए अपनी हेल्थ का भी आप ध्यान रखिए, ऐसा ना हो कि बीच में बीमार पड़ गए तो पूरे साल की जो आपकी मेहनत है या कई सालों की मेहनत है वो पूरी आपकी ख़राब हो जाएगी, ठीक है। तो सर्दी गर्मी इसका ध्यान रखें, पसीने में कभी ऐसा ना हो कि पसीने में आए और तुरंत फ़ैन ओपन कर दिया। तो ये चीज़ें आपकी बेसिक चीज़ें होती हैं। अगर आप एस्पिरेंट हैं तो सबसे ज़्यादा आपको अपनी हेल्थ का ध्यान रखना ज़रूरी है, क्योंकि तैयारी की आपने और एग्जामिनेशन से पहले आपकी तबीयत ख़राब हो गई तो कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए हेल्थ का ध्यान रखिएगा जब तक आपके एग्ज़ाम कंप्लीट नहीं होते। वैसे तो हमेशा ही रखना चाहिए, लेकिन अभी सबसे ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है आपको अपनी हेल्थ की। World Coconut Day is celebrated on which day? What was the venue for 2022 World Athletics Under 20 Championships? The Anang Tal Lake in dash has been declared a monument of national importance through a gazette notification by the Ministry of Culture earlier this week. In which year did the defeated Republic of China government flee to Taiwan after a defeat at the hand of the communists who went on to establish the People's Republic of China? तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही Current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट Quizes हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.